हेलो एवरिवन वेलकम टू माई मॉम्स चैनल श्वेता की रसोई आज मेरी मॉम बनाने जा रही है मेरी फेवरेट आलू मेथी की सबजी सबसे पहले हम पैन में सरसो का तेल डाल लेंगे मस्टेड ओल मस्टेड ओल को अच्छे से गर्म करना पड़ता है ओल हमारा अच्छे से गर्म हो गया आप देख सकते हैं ओल में से धुआ निकल रहा है अब हम इसमें आड करेंगे जीरा जीरा डालने के साथ साथ ही हम इसमें 2-3 मीडियम साइस के कटे हुए आलू आड कर लेंगे और इने अच्छे से हम लोग सौटे करेंगे आलू को मैंने दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक किया है कवर करके आलू स्प्रीम से ही पक जाएंगे आप देख सकते हैं हलके गोल्डन ब्राउन हो गए है हमारे आलू ये 70-80% पक चुके है अब हम इसमें आड करेंगे आदा चमच हल्दी हल्दी आड करेंगे इसमें अब हम इसमें आड करेंगे एक मीडियम साइज का प्यास बारी कटा हुआ और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे हम प्यास बिल्कुल पहले आड नहीं करेंगे प्यास हमें आलू डालने के बाद ही आड करना है वरना हमारा प्यास ज आड़ करेंगे वन टीज्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट वन टीज्पून के लगभग मैंने जिंजर कार्लिक पेस्ट ली है आप चाहो तो जिंजर को अवाइड कर सकते हैं अब इसे अच्छे से से मिक्स कर लीजिए और दो से तीन मिनट लो फ्लेम पर इसे को खोने दिन अब इसमें डालेंगे टू ग्रीन चिलिस चॉप की हुई अलू अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं अब हम इसमें अड़ करेंगे मेथी अब हम इसमें अड़ करेंगे मेथी धाइसो ग्राम के लगभग ये मेथी है मेथी को मैंने पहले ही दोकर अच्छे से सुखा लिया अगर आपको मेथी कड़वी लगती है तो आप मेथी में नमक डाल कर उसे थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ दीजिए सारा कड़वापन उसका निकल जाएगा और फिर उसे अच्छे से साफ करके आप सबजी में एड़ कर सकते हैं अब हम इसमें आड़ करेंगे नमक according to taste मेथी में एक अपना नमक भी होता है आप नमक अपने टेस्ट से थोड़ा कम ही याड़ करिएगा अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मेथी को पकते में दो मिनट ही लगती है मेथी एकदम पक चुकी है अब मैं इसमें आड़ कर रही हूँ 1-4 टी स्पून धनिया पाउडर साथी साथ इसमें आड़ करेंगे 1 टी स्पून ड्राइ मैंगो पाउडर अमचूर पाउडर अब इसे एक मिनट के लिए लो फ्रेम पर कुक करना है बस आलू को अच्छे से मिक्स कर लीजे हमारी चटपटी आलू मेथी की सबजी सर्फ करने के लिए एकदम रड़ी है आपको मेरी ये चटपटी आलू मेथी की रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और अगर अच्छे लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो